हिंदुस्तान की साथ 1500 किलोमीटर लंबी समुद्री सीमा है जिससे लगते समंदर में लाखों मचवारे अपनी आजीव का चलाने के लिए मचलियां पकड़ते हैं लेकिन अक्सर ये लोग गलती से कभी श्रीलंका तो कभी पाकिस्तानी सीमा में दाखिल हो जाते हैं जहां इन पर शुरू होता है यातनाओं का लंबा दौर जो नकीवल इन मचवारों को बलकि इनके परिवारों को भी हमेशा के लिए तोड़ कर रख देता है अच्छा खासा परिवार बरबाद हो जाता है लेकिन मोधी सरकार की पहल के बाद इसरों ने इन मचवारों का संकट हमेशा के लिए दूर करने का पावरफुल प्लान तयार किया है और न केवल प्लान बलकि इसके लिए तयार किया गया है एक खास सिस्टम जो इनको श्रुलंका और बाकिस्तान की सीमा से बहुत पहले ही अलर्ट कर देगा ये खास उपकरन उनकी नौकाओं का पता लगा कर उन्हें साब धान कर देगा संसद में पेश नौसिना के रेपोर्ट के मताबिक सभी मचवारू के नाव में स्वाचालित पहचान प्रणाली यानि Automatic Identification System लगा दिये गए हैं ये सिस्टम 20 मीटर के उची नावों में लगाए गए हैं क्योंकि ये नाव भी गहरे समंदर में मच्रियां पकड़ने के ज्यादा काम आती हैं बेहत खास है इसरो का ये मॉजियूल इसरो ने मच्वारू के लिए एक खास मॉजियूल तयार किया है जिसके तहट एक ट्रांस पॉंज और योग्त में वस्था तयार की गई है जो नौकाउंट के नाकेवल स्थिती और इस्थान का पता लगाने में मदद करती है बलकि उनसे कम्यूनिकेट भी कर सकती है इसके जरिये मच्वारू को मौसम संबंधी संदेश भी जा जा सकता है और तोफान के आशंका होने पर उन्हें सतर्क भी किया जा सकता है इसमें निग्रानी के एक और सुविधा है जिसके ये पता लगाया जा सकता है कि वो अंतराश्ट्रे नौवहन सीमा रेखा पार कर रहे हैं या नहीं अगर वे सीमा पार कर रहे हैं तो उन्हें संदेश देजानी की भी सुविधा है इसरो ने गुजरात और तमिलाडू में 500 मचवारों की नवकाओं पर इसका परिक्षन भी किया है जो पूरी तरह सफल रहा है इसे अब पूरे देश में लगाया जा रहा है इसरो ने निभाया अपना वादा 21 नवंबर 1963 में भारत ने अंतरिक्ष में अपना पहला रॉकेट लॉंच किया था तब डॉक्टर विक्रम सारा भाई ने मचवारों से थुमबा का इलाका छोडने का आगरह किया था ताकि वैज्यानिक अपना काम कर सकी मचवारों ने देश हित में अपना कारोबार शिप्ट कर लिया और इसरो वैज्यानिकों को पूरा सपोर्ट किया लिहाजा थुमबा क्यों मचवारों का इसरो पर सालो पुराना एहसान था जिसे वो किसी भी कीमत पर चुकाने के मूड में था इसरो के पूर्व चेयर्मेन डॉक्टर किरन कुमार के मुताबिक इसरो आमजन के जीवन को आसान बनाने के लिए दिनरात एक किये हुए है आज इसरो की तकनीक के दम पर किसानों और मचवारों समेथ आमजन को कई शेत्रों में सीधा फाइदा मिल रहा है आज मचवारे इसरो की तकनीक के दम पर सारी समंदर की खाक छानने के बजाए उन शेत्र में नविगेट कर सकते हैं जहां मचलियों की ज्यादा तादाद है क्योंकि इसरो के सेटलाइट फिशरिंग जोन को आसानी से ट्रैक कर सकते हैं इसरो की ग्राउंड स्टेशन से ये जानकारी मचवारों तक महुचाई जाती है जिससे मचवारों को पेट्रोल डीजल में ही सालाना 15,000 से 20,000 करोड की बचचत होती है इतना ही नहीं इसरो सेटलाइट्स की मदद से उनको मौसम संबंधी पूर्व सूचना से भी वाकिफ करवा देता है जिससे वो साइकलोन या खराब मौसम में फसने से बच जाते हैं जिससे ना केवल उनकी जान बच्चती है बलकि करोडों रुपए के संसाधन भी सुरक्षित रहते हैं नौसीना कर रही हर संभव मदद भारत में करीब 2,46,000 नौकाई हैं जो 20 मीटर से कम हुची हैं लोगसभा में पेश की गई रक्षा संबंधी स्थाई समीती की रिपोर्ट के मुताबिक भारती नौसीना और भारती तटरक्षक गार्ड सभी अंतराश्री सीमाओं पर छुर्णंका बांगलादेश और पाकिस्तान के साथ गश्ट कर रहे हैं ताकि इन मचवारों को सीमा पार करने से रोका जा सके पाकिस्तान और वांगलादेश के तटरक्षकों के साथ हमारा हॉट लाइन पर संपर्ख है हाला कि कुछ शरार्ती लोग अंतराश्री नौवहन सीमा रेखा को पार कर जाते हैं ये वही लोग होते हैं जो 20 मेटर से कम मुचाए वाले नौकाओं का प्रियोग करते हैं कौन सी सेटलाइट कर रहे हैं मचवारों की मदद? अब आपके मन में सवाल पैदा हो सकते हैं या आखिर इसरों के वो कौन सी सेटलाइट से हैं जो ऐसी गतिविधियों को ट्रैक करड़ी के काम आते हैं तो आपको बता दे कि सरों के पास कई ताकतवर सेटलाइट सीरीज हैं जो आस्मान में जासू सांखों के तौर पर काम करती हैं फिलाल इसरों ना केवल भारत बलकी पडोसी देशों की घरों में हो रही हर गतिविधियों तक को ट्रैक कर सकता है समंदर में मचवारों के सकाम में इसरों जिस सेटलाइट सीरीज का इस्तिमाल करता है उसमें पहली है रीसेट सेटलाइट सीरीज ये सेटलाइट हर तरह के मौसम में धर्ती की तस्वीरे ले सकती है। प्राकृति काप्दा के दौरान ये शानदार मदद पहुचाती है। इस सीरीज के तहट भारत का लेटिस्ट सेटलाइट रिसेट टू बी आरवन है। जो अपने नए रडार सेट से निगरानी और किसी भी गतिविधी को ट्राक करने की नई शमता दे रहा है। रिसेट टू बी आरवन में इतना ताकतवर निगरानी कैमरा है कि ये बादलों के उपर से भी उच्च गुडवता की साफ तस्वीरी ले सकता है। ये इमेजिंग उपग्रह एक्स बैंड संथैटिक अपर्च और रडार से लैस है जो कि रक्षा उप्योग के लिए सबसे अनकूल है। ये उपग्रह किसी भी मौसम में काम कर सकता है। ये देश की सेनाओं जो धर्ती की तस्वीरे लेती हैं। इस सीरीज के 9 सेटलाइट लॉंच किये गए हैं। इन में लेटिस सेटलाइट काटो सेट 3 का क्यामरा इतना ताकतवर है कि वो अंतरिक्ष से 25 सेंटीमीटर तक की तस्वीरे ले सकता है। यानि धर्ती पर 25 सेंटीमीटर की दूरी पर कि दो बस्तूमों की पहचान इस पश्ट तोर पर हो सकती है। दूरस थिलाकों में इनके जर्य ही कम्युनिकेशन इस्थापित किया जाता है। इस सीरीज का लेटिस सेटलाइट G-SET 30 है। जो G-SET सीरीज का बेहद पावरफुल संचार उपक्रह है। जिसकी मदद से देश की संचार प्रणाली में नई करांती का आगाज हो चुका है। इस से आबदाओं के प्रबंधन, उनके पूर्वसूचना, मौसम संबंधी जानकारी और उसका पूर्वा अनुमान लगाने में तगडी सहुलियत होगी। साथ ही आबदा के वक्त खोजबीन और रेस्टी ऑपरेशन में तेजी आने के साथ ही ये काम बहुत बहुत बहुतर अंदास में किया जा सकेगा। कि वक्त आनकारी और उरी के साथ ही झानकारी आनकार भूर्वस करते के साथ हा returns